हेलो फ्रेंड्स, APNA KITCHEN में आपका स्वागत है। आज मैं बहुत ही टेस्टी मछली के अंडे की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए मैं यहाँ पे ढाई सौ ग्राम मछली का अंडा ले ली हूँ और पहले हम इनको अच्छे से धो लेंगे। तो इनमें बहुत सारा कचरा होता है तो इनको रफली मतलब ज़्यादा रगड़ते हुए नहीं धुलिएगा, नहीं तो ये बह जाएंगे पानी के साथ। इनको हल्के हाथों से अच्छे से तीन से चार पानी धुल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इनको धुल करके मैं एक बाउल में रख ली हूँ और आप देख सकते हैं इनका सारा पानी निकाल ली हूँ। तो धुलने के बाद इनको ऐसे बर्तन को टेढ़ा करके रख दीजिएगा ताकि इनका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। इनमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल ड्राई होने चाहिए। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच बेसन। तो इसमें बेसन ज़्यादा नहीं डालना है, बस बाइंडिंग के लिए बेसन डालना है। अगर बेसन ज़्यादा डालेंगे ना तो ये मतलब ज़्यादा बेसन बेसन जैसा लगेंगे, मछली का अंडा का टेस्ट ही नहीं आएगा। और अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो मैं दो से तीन हरी मिर्च ऐसे बारीक टुकड़ों में काट करके ले रही हूँ। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, जितना आपको तीखा पसंद हो, कम या ज़्यादा। एक छोटा साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ, दो चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटा चम्मच नमक या स्वाद अनुसार नमक। और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। हम इसमें ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल नहीं करेंगे, इन्हीं सब मसालों से ये बहुत टेस्टी बनते हैं। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे हाथों के हेल्प से अच्छे से मसलते हुए इनको मिलाइएगा, हाथों से ही अच्छे से मिक्स होंगे। इसमें जीरा, धनिया या फिर और भी मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है, इन्हीं सब मसालों से ये बहुत टेस्टी बनते हैं। मैं यहाँ पे सिर्फ हरी मिर्च का इस्तेमाल की हूँ, लेकिन आप चाहें तो इसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। एक और बात बता दूँ फ्रेंड्स, अगर आपको मछली का अंडा धुलने के बाद भी स्मेल आता है तो तीन से चार पानी पहले अच्छे से धुल लीजिए। उसके बाद लास्ट में जब धुलेंगे ना तो उस वाले पानी में आप एक चम्मच विनीगर या फिर अगर आपके पास विनीगर नहीं है तो एक चम्मच नींबू का रस डाल करके धुल लीजिए अच्छे से, स्मेल ख़त्म हो जाएगा। तो देखिए मछली के अंडे का हमारा मिक्सचर बन के रेडी है। अब चूल्हे पर रख देंगे कढ़ाई, गैस ऑन करके इसमें डालेंगे तेल। तो मैं सरसों के तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन आप कोई भी कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं जो आप खाते हो, जो आपको पसंद हो। तो मैं यहाँ पे चार बड़ा चम्मच तेल डाल दी हूँ और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें इस तरह से थोड़े थोड़े लेकर के मछली के अंडे वाले मिक्सचर और इस तरह से बड़ी तोड़ लेंगे। तो इनको ज़्यादा बड़ा नहीं करना है, बस ऐसे छोटे छोटे, जितने छोटे छोटे रहेंगे ना उतना ज़्यादा टेस्टी लगते हैं खाने में और अच्छे से कुक हो जाएंगे। और ये जैसे जैसे पकते जाएंगे ना इनका साइज़ डबल होते जाएगा। तो बस थोड़ा थोड़ा लेकर के ऐसे बड़ी तोड़िएगा। ये जितने छोटे रहते हैं देखने में भी काफ़ी सुंदर लगते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, एक बार में जितना आया मैं डाल दी। अब हम इनको एक तरफ से मीडियम फ्लेम पर एक मिनट तक फ्राई कर लेंगे। एक मिनट हो गए हैं मुझे इनको डाले हुए। अब हम इनको दूसरी तरफ पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी अच्छे से फ्राई होने देंगे।
तो डालने के बाद तुरंत से उलट पलट करना स्टार्ट नहीं कर दीजिएगा, नहीं तो ये टूटने लगेंगे। तो एक मिनट के बाद ही करें और गैस का फ्लेम मीडियम रखें। और आप देख सकते हैं साइज़ में भी काफ़ी बड़े हो गए हैं और देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं। तो दोनों तरफ़ से ये फ्राई हो गए हैं। अब हम इनको ऐसे उलट पलट करते हुए फ्राई करेंगे ताकि ये चारों तरफ़ अच्छे से कुक हो जाएँ। तो इनको एक मिनट तक और मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे ऐसे उलट पलट करते हुए ताकि इनका कलर हल्का सा और डार्क हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, इनका कलर बहुत अच्छा आया, आप देख सकते हैं। और ये बहुत अच्छे से कुक हो गए हैं, बाहर से बहुत ही क्रिस्पी बने हैं और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट हैं ये। तो जैसे ही इनका कलर ऐसे गोल्डन ब्राउन हो जाए ना, तब हम इनको एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो इससे ज़्यादा फ्राई नहीं करना, नहीं तो ये जल जाएँगे। तो बस जैसे ही इनका कलर इस तरह से हो जाए, इनको ऐसे बर्तन में निकाल लेंगे। और इसी तरह से हम दूसरा बैच भी फ्राई कर लेंगे। बस ऐसे थोड़ा थोड़ा लेते जाएँगे अंडे वाले मिक्सचर से और छोटा छोटा ऐसे बड़ी तोड़ लेंगे। तो इस तरह से बड़ी देखने में भी सुंदर लगता है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। और अब हम इनको एक तरफ़ से एक मिनट तक फ्राई होने देंगे मीडियम फ्लेम पर, उसके बाद हम इनको दूसरी तरफ़ पलटेंगे। एक मिनट जैसे ही हो जाते हैं, इनको दूसरी तरफ़ पलट देंगे और दूसरी तरफ़ से भी इनको फ्राई कर लेंगे। तो जैसे ही दूसरी तरफ़ से ये फ्राई हो जाते हैं, तब हम इनको उलट पलट करते हुए फ्राई करेंगे। तो ये दूसरी तरफ़ से भी बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम इनको ऐसे उलट पलट करते हुए फ्राई कर लेंगे ताकि इनका कलर हल्का सा और डार्क हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, इनका कलर हल्का सा और डार्क हो गया है। अब हम इनको एक बर्तन में निकाल लेंगे। पूरे प्रोसेस में गैस का फ्लेम मीडियम रखना है, लो या हाई नहीं करिएगा। अगर आप गैस का फ्लेम लो कर दिए तो ये अच्छे से फ्राई नहीं होंगे, क्रंची नहीं बनेंगे और हाई कर दिए तो जल जाएँगे। तो ये देखिए, हम दो बैच ऐसे ही फ्राई कर लिए। इसी तरह से बाकी का भी मिक्सचर फ्राई कर लेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा सुपर टेस्टी सुपर डिलीशियस मछली के अंडे का बड़ी बन के रेडी है। मैं इसको बड़ी इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मैं इसको अलग तरीके से बनाई हूँ। मछली के अंडे का पकौड़ा भी बोल सकते हैं, लेकिन पकौड़े का साइज़ बड़ा रहता है और उसमें ढेर सारे मसाले डाले जाते हैं। लेकिन इस तरह से मछली के अंडे का बड़ी ज़रूर बना करके देखिएगा, आपको और आपके फैमिली को बहुत पसंद आएगा। मैं आपको तोड़ करके भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, बाहर से कितने क्रिस्पी हैं और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट। आप इसे हरी वाली तीखी चटनी या फिर टोमेटो सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगते हैं। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो लाइक करें, अपने ढेर सारे दोस्तों में शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई टेस्टी और बहुत ही आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।